हम्म।
आपको कोटि कोटि शाह प्रणाम है। हे गुरुदाता ज्ञान के, तुम पूज्य स्वयं भगवान के।
जय हो माँ, प्रणाम।
नमो नमो हे विद्यादाता, दे सुबुद्धि नव ज्ञान दे। हम आपसे, हम हम आपको हनुमान जी के रूप में देख रहे हैं और हम ये पूछना चाहते हैं आपसे, जो गीता में भगवान कृष्ण से, भगवान कृष्ण से अर्जुन ने पूछा था कि ब्रह्म क्या है, जीव क्या है और माया क्या है, और इनका ही खेल संसार में चल रहा है। दूसरा प्रश्न हमारा ये है कि भगवान राम ने स्वयं रामायण में कहा है कि सुनहु राम कर सहज स्वभाव, जन निज अपराध रसायन काऊ, जो अपमान भगत कर करही, राम रोष पावक सो जरही।
भगत कर राम रोष।
तो इतना ऊंचा संत के लिए और अपने भगवान, अपने भक्तों के लिए भगवान ने ऐसा आदर क्यों दिया है? आपको कोटि कोटि शह प्रणाम है। और एक हमारी आप सबरी की भेंट स्वीकार करना, ये नरियल और मिष्ठान आपको भेज रहे हैं, आप सबरी समझ के जरूर इसको ग्रहण करना।
माँ, पहले तो हमें आशीर्वाद दो। दूसरी बात, हम महान नालायक इंसान हैं, ना तो भगवान है ना हनुमान है, महान नालायक इंसान है, लेकिन उनके चरणों के दास हैं। माँ, आपका प्रश्न बहुत ही तत्वपूर्वक है, जरा ताली बजाओ। <clears throat> ब्रह्म कौन है, जीव कौन है, माया कौन है? जीवात्मा प्लस परमात्मा मध्य माया। ईश्वर से बिछड़ने की, खोजने की जो तैयारी जीव करता है, ईश्वर को पा, जैसे जिस प्रकार मृग के अंदर कस्तूरी होता है और मृग पूरे वन में कस्तूरी की खुशबू देखता हुआ वन में कस्तूरी को खोजता है, उसी प्रकार ये जीव भी अपने हृदय के अंदर परमात्मा को पाता है, लेकिन मंदिरों में भगवान को ढूंढता फिरता है। इसी भूल को जीव कहा जाता है। जैसे पारसमणि एक महात्मा के पास में थी। गांव का एक चोर आदमी उस महात्मा के पास पारसमणि लेने के लिए गया, चुराने के लिए गया, महात्मा का चेला बन गया। महात्मा ने कहा कि तुम चेला तो बन गए, सेवा करनी पड़ेगी। चोर ने कहा जी महाराज, जो आपकी आज्ञा। और महात्मा जब स्नान करने जावे तो वो तो एक ही उद्देश्य से आया था कि कब महात्मा आश्रम से जाएं, कब मैं चोरी के लिए पारसमणि ढूंढूं। पूरे आश्रम में उसने खोज लिया महीनों में, कहीं पर उसे पारसमणि नहीं मिली। एक दिन कपड़ों को फैलाकर बैठा ही था कि महात्मा स्नान करके आ गए और पूछा कि तू रोज करता क्या है, मेरे जाने के बाद तू बर्तनों को फेंकता है, कारण बता। उस चोर ने कहा माफ करना, अब दो साल हो गए, मेरा दिमाग खराब हो गया, मैं तुम्हारे घर पे आया हुआ आश्रम में तो चोरी करने। महात्मा ने कहा, कहा तो तू दो साल में चोरी क्यों नहीं कर पाया? चोर बोला क्षमा करना, हमने सुना तुम्हारे पास पारसमणि है और पारसमणि है और ये बात सत्य है, तो दो साल में मुझे आज तक मिली क्यों नहीं? महात्मा ने कहा तूने खोजा ही गलत जगह है, सामने वो जो लोहे की डिब्बी रखी है उसमें पारसमणि मैंने छिपा रखी। चोर बड़ा ठहाका लगाकर हंसा कि अब मैं समझ गया तुमसे बड़ा बुद्धू और गांव वालों से बड़ा बुद्धू कोई नहीं है। महात्मा ने कहा क्यों? बोले एक तो तुम्हारे पास पारसमणि नहीं है और अगर है भी तो असली नहीं है, क्योंकि पारसमणि लोहे के पात्र में रह ही नहीं सकती, उसका स्वभाव है कि लोहे को स्पर्श करते ही वो उसको सोना बना देगी। महात्मा ने कहा बुद्धू तू है, पहले खोलकर तो देख। उस चोर ने तुरंत झपट करके वह डिब्बी खोली लोहे की और उसमें सच में एक पोटली मिली। उस चोर ने कहा इसमें क्या है? इसी में पारसमणि है। कपड़ों की पोटली को जब हटाया तब एक पारसमणि को, चमचमाती हुई मणि को पाया। चोर ने कहा बहुत गजब की बात। और जैसे ही चोर ने उस डिब्बी में स्पर्श कराया वो लोहा धातु परिवर्तन कर गया और वो लोहा सोना बन गया। महात्मा बोले समझ में आया? चोर भी आप हमारे तुम्हारे जैसा ज्ञानी ही था। चरणों में गिर करके बोला बिल्कुल मैं समझ गया, जिंदगी में परमात्मा हमारे अंदर होते हैं। जिस प्रकार पारसमणि लोहे के पात्र में रखी थी लेकिन कपड़े का आवरण था तो वो दोनों स्पर्श नहीं हो पाए और लोहा सोना नहीं बन पाया, वैसे ही जीव के अंदर परमात्मा होता है लेकिन माया का पर्दा लगा रहता है तो परमात्मा प्राप्त नहीं होते। यही ब्रह्म जीव और माया है। यही जीवात्मा और परमात्मा और माया है। माँ माने नहीं, या माने जो, जो नहीं है, जो दिखाई पड़ रहा पर स्थायी नहीं है। संसार का एक मतलब है संसृति संसार, जो नित्य सरक रहा है। आज जो लाइट दिख रही कल ये मिट जाएगी, दूसरी बन जाएगी। आज जो यहाँ बैठे हैं, हम बैठे हैं, एक दिन मिट जाएंगे, फिर दूसरे बन जाएंगे। जो स्थायी नहीं है यही माया है, जो कभी किसी की नहीं हुई। आज हमको लगता ये टाइम हमारा है, कल किसी और का होगा, कल यहां कोई और बैठा था। इसी का नाम माया है। परमात्मा का मतलब जो इन सबको खेल नचा रहा, सब ही नचावत राम गुसाई, बंधो कीट मरकट की नाई। ब्रह्म का मतलब जो इन दोनों को हैंडल कर रहा है, जिसकी बाग, जिसके हाथ में बागडोर है वो ब्रह्म है। जीव का मतलब जो नच रहा, और माया का मतलब जो दिखाई पड़ रहा वो माया है।
नच
ये आपका तत्व प्रश्न का टूटा फूटा जवाब था, जीवात्मा, ब्रह्म और माया।
एक
दूसरा आपका प्रश्न था रामचरित की मानस की चौपाई का बड़ा प्यारा सूत्र, जो अपराध भगत कर करई, राम रोष पावक सोई जरई। राम जी अपने मुख से कहते हैं रामायण में कि कोई हमारा अपराध कर दे तो हम छोड़ देंगे, हमें कोई दिक्कत नहीं है, पर जो हमारे संतों का, हमारे भक्तों का अपराध करेगा उसको हम कदापि नहीं छोड़ेंगे। इस प्रण को कहने का तात्पर्य भगवान का एक ही है कि हमको सबसे ज्यादा प्रिय अपने भक्त हैं। इसी के लिए भगवान को भक्त वत्सल भगवान कहा जाता है।
आपसे हमें प्रसंग करने का मौका मिला, आज मैं धन्य हो गई। हमारे हनुमान जी ने हमें माँ कहा, हम आज बहुत बहुत धन्य हो गए। फिर पुनः कोटि कोटि प्रणाम है।
आपको प्रणाम माँ,
हमारे हमारे ऊपर आप दया करिए।
खुश रहो माँ, विराज।